हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये घटना चक्र साइंस का डिस्कशन है। हम लोग फिजिक्स को डिस्कस करें। फिजिक्स में आज का जो टॉपिक है स्थूल पदार्थों के गुण। सबसे पहले इसके बारे में डिस्कस करेंगे, इसके बाद इस पर आधारित अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को भी एनालिसिस करेंगे। डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूँ कि इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहाँ पर इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सामान्यतः अगर बात करें तो पदार्थ के तीन अवस्थाएँ होती हैं, ठोस, द्रव और गैस। इन तीनों अवस्थाओं के कुछ विशेष गुण होते हैं जो कि आप देख सकते हैं। जैसे ठोस में प्रत्यास्था का गुण पाया जाता है, द्रव में दाब, पृष्ठ तनाव, श्यानता, केशिकत्व और प्लवन का, गैस में वायुमंडलीय दाब का। इन सभी के बारे में बारी-बारी से हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले प्रत्यास्था के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, अगर बात करें तो प्रत्यास्था क्या है, किसे कहते हैं। देखिए, प्रत्यास्था का मतलब है कि कोई ठोस पिंड हो और बाह्य बल लगाकर उसके आकार और आकृति में परिवर्तन कर दिया जाता है, और जैसे ही बाह्य बल हट जाता है तो वह अपनी पूर्व स्थिति को प्राप्त करने की चेष्टा करता है, वही प्रत्यास्था है। ठीक है, तो साधारणतः अगर बात करें तो दृढ़ पिंड का आशय किसी ऐसे कठोर ठोस पदार्थ से है जिसकी कोई निश्चित आकृति या आकार हो, परंतु वास्तव में पिंडों को तनित, संपीड़ित या बंकित किया जा सकता है। यहाँ तक कि किसी दृढ़ इस्पात की छड़ को भी पर्याप्त बाह्य बल लगाकर विरूपित किया जा सकता है। जब किसी वस्तु पर कोई बाह्य बल लगाया जाता है तो उसका आकार या आकृति या दोनों ही जो है चेंज हो जाते हैं, और इस बल को हटा लेने पर वह पुनः अपनी प्रारंभिक आकार या आकृति को प्राप्त करने की चेष्टा करती है। वस्तु के इस गुण को, जिसके कारण वह प्रारंभिक आकार और आकृति पाने का प्रयास करती है, इसी को प्रत्यास्था कहते हैं। प्रत्यास्था के गुण के आधार पर वस्तुएँ दो प्रकार की होती हैं। पहला पूर्ण प्रत्यास्था वस्तुएँ, दूसरा पूर्ण प्लास्टिक वस्तुएँ। इन दोनों के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। अगर पहले के बारे में बात करें तो पहला है पूर्ण प्रत्यास्थ वस्तुएँ, यानी जो वस्तुएँ बाह्य बल को हटा लिए जाने पर, जिन वस्तुओं पर बाह्य बल लगाया जाता है उन वस्तुओं पर से बाह्य बल को हटा लिया जाए तो वो वस्तुएँ अपनी पूर्व अवस्था को पूर्णतः प्राप्त कर लेती हैं, वे पूर्ण प्रत्यास्थ कहलाती हैं। पूर्ण प्लास्टिक वस्तुएँ क्या है? तो जो वस्तुएँ बाह्य बल को हटा लिए जाने पर अपनी पूर्व अवस्था में नहीं लौटती बल्कि सदैव के लिए विरूपित हो जाती हैं, वे पूर्ण सुघट्य कहलाती हैं।
वास्तव में कोई वस्तु न तो पूर्णतः प्रत्यास्थ होती है और न ही पूर्ण सुगठ्य, बल्कि सभी वस्तुएँ इन दोनों सीमाओं के, इन दोनों के जो है बीच में या इन दोनों सीमाओं के भीतर ही होती हैं। मोटे तौर पर क्वार्ट्ज को पूर्ण प्रत्यास्थ वस्तुएँ और मोम को पूर्ण सुघट्य माना जा सकता है। इसके बाद है प्रतिबल। प्रतिबल क्या है? जब किसी वस्तु पर कोई बाह्य बल लगाकर उसके आकार या आकृति में परिवर्तन किया जाता है तो उस वस्तु की प्रत्येक काट या प्रत्येक सेक्शन पर बाह्य बल के बराबर परंतु विपरीत दिशा में कुछ आंतरिक प्रतिक्रिया बल उत्पन्न हो जाते हैं, जो यह प्रयास करते हैं कि वस्तु अपने पुराने आकार को प्राप्त कर ले। इस प्रकार के बलों को प्रतिबल कहते हैं। यदि किसी वस्तु के क्षेत्रफल ए वाले किसी अनुप्रस्थ काट की लंबवत दिशा में लगाए लगाए गए बल का मान एफ़ है तो प्रतिबल बराबर एफ़ बटा ए हो जाएगा। याद रखिएगा, प्रतिबल का एसआई मात्रक न्यूटन बटा मीटर स्क्वायर होता है। इसके बाद है विकृति। विकृति क्या है? सिंपल सा इसका डेफिनेशन है कि यदि किसी वस्तु पर बाह्य बल लगाने पर वस्तु के आकार या आकृति में परिवर्तन हो जाता है तो इसे विकृति कहते हैं। क्योंकि विकृति विकृति जो है एक अनुपात है और इसका कोई मात्रक नहीं होता है। इसके बाद हुक का नियम है, काफी महत्वपूर्ण है। हुक का नियम क्या है? तो वैज्ञानिक रॉबर्ट हुक के अनुसार अगर बात करें तो यदि वस्तु की विकृति अधिक नहीं है तो पदार्थ पर कार्यरत प्रतिबल उसमें उत्पन्न विकृति के अनुक्रमानुपाती होता है। प्रतिबल तथा विकृति का अनुपात एक नियतांक होता है जिसे प्रत्यास्था गुणांक ई कहते हैं। तो ई बराबर प्रतिबल बटा विकृति होता है। इसके बाद पृष्ठ तनाव है, surfacetension, इसके बारे में देख लेते हैं। पृष्ठ तनाव क्या है? किसी द्रव की वह प्रकृति जिसके कारण इसका स्वतंत्र पृष्ठ, ठीक है, फ्री सरफेस न्यूनतम क्षेत्रफल घेरने की प्रवृत्ति रखता है और एक तनी हुई प्रत्यास्थ झिल्ली के भांति ये व्यवहार करता है, इसे पृष्ठ तनाव कहते हैं। पृष्ठ तनाव का एसआई मात्रक न्यूटन बटा मीटर होता है। तो पृष्ठ तनाव क्या है? द्रव की वह प्रकृति जिसके कारण इसका स्वतंत्र पृष्ठ न्यूनतम क्षेत्रफल घेरने की प्रवृत्ति रखता है तथा एक तनी हुई प्रत्यास्थ झिल्ली की भांति ये व्यवहार करता है, इसी को पृष्ठ तनाव कहते हैं। और इसका एसआई मात्रक न्यूटन बाटा मीटर है। किसी द्रव के लिए पृष्ठ तनाव का मान द्रव की प्रकृति, द्रव के ताप तथा उस माध्यम पर निर्भर करता है जो द्रव के पृष्ठ के दूसरी ओर होता है। ताप बढ़ने पर, टेम्परेचर बढ़ने पर पृष्ठ तनाव घटता है। याद रखिएगा, टेम्परेचर बढ़ने पर पृष्ठ तनाव क्या होता है? घटता है। स्टेटमेंट पूछा जाता है इस तरह से। और क्रांतिक ताप पर पृष्ठ तनाव शून्य होता है।
क्रांतिक ताप पर जो पृष्ठ तनाव होता है वो क्या होता है? शून्य होता है, याद रखिएगा। और यदि किसी, अगर बात करें, यदि किसी यदि किसी द्रव का भार नगण्य है तो उसकी आकृति पूर्ण गोलाकार होगी, जैसा कि वर्षा की बूंदे और साबुन के बुलबुले, ये पूर्ण गोलाकार होते हैं। इसका कारण यह है कि बूंद वह आकृति धारण करती है जिसमें जो है उसकी स्थितिज ऊर्जा न्यूनतम होती है, और यदि बूंद के ऊपर केवल पृष्ठ तनाव ही कार्य कर रहा है तो उसकी स्थितिज ऊर्जा तब न्यूनतम होगी जब उसका क्षेत्रफल कम से कम हो, अतः बूंद गोलाकार हो जाएगी। किस तरह की हो जाएगी? गोल शेप में हो जाएगा। इसके बाद है ससंजक और आसंजक बल। ये क्या है? काफी महत्वपूर्ण है ये, तो आप इसको रिवाइज कर लीजिएगा। देखिए, सबसे पहले ससंजक बल क्या है, किसे कहते हैं? तो आणविक सिद्धांत के अनुसार, आणविक सिद्धांत के अनुसार प्रत्येक पदार्थ छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना है। जितने भी पदार्थ होते हैं ये छोटे-छोटे कणों से मिलकर बने होते हैं, जिन्हें हम अणु कहते हैं। ये अणु एक दूसरे को आकर्षित करते हैं और एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच जो आकर्षण बल कार्य करता है उसे ससंजक बल कहते हैं। और वहीं भिन्न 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 डिफरेंट पदार्थों के अणुओं के बीच कार्य करने वाले जो आकर्षण बल है इसको आसंजक बल कहते हैं। तेल और जल के बीच, तेल तथा जो जल है इन दोनों के बीच आसंजक बल और जल के ससंजक बल से कम परंतु तेल के ससंजक बल से अधिक होता है। यही कारण है कि तेल के पृष्ठ पर डाली गई जल की जो बूंद है वो सिकुड़ कर गोल आकार धारण कर लेती है। वहीं जल के पृष्ठ पर डाली गई जो तेल की बूंद है वो एक पतली फिल्म के रूप में अधिक क्षेत्र में फैल जाती है। इसके बाद है केशिकात्व। ये क्या है, इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए, कांच की बहुत कम त्रिज्या की, कांच की बहुत कम त्रिज्या की जो है दोनों ओर से खुली नली को केस नली या केशिका नली कहते हैं। ठीक है, इस तरह से खुला रहेगा, बहुत पतली नली होता है जो इस नली के दोनों दोनों जो सिरा होते हैं वो खुले होते हैं, तो इसी को केशिका नली कहते हैं। प्रयोगशाला में आप देखे होंगे। केस नली में किसी द्रव के ऊपर चढ़ने या नीचे उतरने की घटना को केशिकत्व कहते हैं। ठीक है, किसी द्रव के केस नली में ऊपर चढ़ने या नीचे गिरने का कारण द्रव का पृष्ठ तनाव है। ऐसे द्रव जो कांच को भिगो, भिगोते हैं, ठीक है, कांच को गीला कर देते हैं, वे कांच की केस नली में ऊपर चढ़ते हैं, जबकि जो द्रव कांच को नहीं भिगोते वे केस नली में नीचे उतर आते हैं, जैसे पारा। ठीक है, उदाहरण स्वरूप किसी केस नली को जल में सीधी खड़ी करने पर उसमें जल नली के बाहर वाले जल के तल से ऊपर कुछ ऊंचाई तक जो है चढ़ जाता है, जबकि केस नली को पारे में खड़ा करने पर नली के भीतर पारे का तल बाहरी तल के अपेक्षा नीचे उतर आता है।
केशिकत्व के उदाहरण क्या क्या है, याद रखिएगा, यहां से प्रश्न पूछे जाते हैं। पहला है, जल का पौधों के तनों में बनी असंख्य केश नलियों में चढ़कर टहनियों तक पहुंचाना, केश, केशिकत्व का पहला उदाहरण। दूसरा, लालटेन में जो मिट्टी की तेल होती है, लालटेन की जो बत्ती होती है कैसे जलती है, तो देखिए उस बत्ती में काफी रंध्र होते हैं, छिद्र होते हैं, और जैसे ही मिट्टी के तेल में उस बत्ती को डाला जाता है तो उस रंध्र के माध्यम से वो बत्ती के ऊपरी सिरे पर पहुंच जाता है, जहां पे लौ मतलब कि जो लौ होता है वहां पे जलता है और प्रकाश देता है। दूसरा है, मोमबत्ती में धागे से मोम का पिघलकर ऊपर चढ़ना। फाउंटेन पेन की नीब की नोक के बीच से चीरी होती है, चीरा होता है, जिसमें से इस आ, क्या होता है, इससे छोटी सी बारीक केश नली बन जाती है और इसे स्याही में डुबोते हैं तो कुछ स्याही केश नली में चढ़ जाती है। हालांकि रिफिल वाले पेन से लिखाई गुरुत्व के कारण संभव होती है। यह पृष्ठ तनाव पर आधारित नहीं है, याद रखिएगा। स्याही जो स्याही होता है, स्याही सोखते का कार्य भी केशिकत्व क्रिया पर निर्भर करता है। इसके बाद श्यानता के बारे में DISCUSS कर लेते हैं। फिगर को देखिए एक बार और फिर एनालिसिस कीजिए। देखिए चित्र में दिखाया गया है कि कोई द्रव जो है एक दृढ़ क्षैतिज तल ए बी में बह रहा है। द्रव की वह परत जो तल के संपर्क में स्थित रहती है, परंतु इस तल के ऊपर की ओर परतों का जो वेग है वो बढ़ता जाता है। आप देख सकते हैं किस तरह से बढ़ रहा है, ठीक है। देखिए इस तल के ऊपर की ओर परतों का जो वेग है वो बढ़ता जाता है। सबसे ऊपर की जो परत है सर्वाधिक वेग से बहती है। सबसे ऊपर की जो परत है इसमें वेग सबसे ज्यादा है। तीन समानांतर परत है, ए, बी और सी, ठीक है। ए और बी तथा सी तीन समानांतर परत है। परत ए का वेग सबसे कम है, बी का उससे अधिक और परत सी का वेग सबसे अधिक है, याद रखिएगा। तो आप देख सकते हैं, देखिए परत ए परत बी के वेग को कम करने का प्रयत्न करती है तथा परत बी, परत जो बी है वो क्या करती है, परत सी के वेग को कम करना चाहती है और इस प्रकार प्रत्येक परत अपने से नीचे की परत को आगे धकेलती है और इससे यह स्पष्ट हो जाता है कि विभिन्न परतों पर आंतरिक बल कार्य करते हैं जो कि उनकी सापेक्ष गति को नष्ट करने का प्रयत्न करते हैं। इन बलों को ही श्यान बल कहते हैं। द्रवों के बहाव को बनाए रखने के लिए श्यान बलों के विरुद्ध बाह्य बल लगाना पड़ता है और स्पष्ट है कि द्रवों का वह गुण जिसके कारण वह अपनी विभिन्न परतों के मध्य सापेक्ष गति का विरोध करता है श्यानता कहलाता है। गाढ़े द्रव जैसे ग्लिसरीन, शहद इत्यादि में अधिक श्यानता होती है, अतः गाढ़े द्रव पतले द्रव के अपेक्षा शीघ्र ठहर ठहर जाते हैं, ठीक है, स्थिर हो जाते हैं। द्रवों की श्यानता ताप के बढ़ने पर घट जाती है, इसके विपरीत गैसों की श्यानता ताप बढ़ने पर बढ़ जाती है। ठोसों में श्यानता नहीं होती है।
दाब बराबर क्या होता है? तो दाब बराबर बल बटा क्षेत्रफल होता है। दाब किसे कहते हैं? तो एकांक क्षेत्रफल पर लंबवत लगने वाले बल को दाब कहते हैं। दाब का एसआई मात्रक न्यूटन बटा मीटर स्क्वायर होता है। द्रव के अंदर किसी बिंदु पर जो दाब होता है तो क्या होता है? P बराबर H गुणे D गुणे G। P बराबर H गुणे D गुणे G, H क्या है? द्रव का घनत्व है, G गुरुत्वीय त्वरण है। तो द्रव के स्वतंत्र तल से H गहराई पर स्थित किसी बिंदु पर द्रव के कारण जो दाब होता है वो याद रखिएगा P बराबर H गुणे D गुणे G। इसके बाद उत्प्लावन बल के बारे में अगर बात करें तो ये क्या है? जब कोई ठोस वस्तु द्रव में डुबाई जाती है तो उसके भार में कुछ कमी का अनुभव होता है। आप इसका उदाहरण इस रूप में देख सकते हैं, जैसे आप कुएँ की बाल्टी जो होता है उसको कुएँ के अंदर जब पानी भरने के लिए डालते हैं, जब पानी भर जाता है बाल्टी में और जब पानी के सतह से नीचे रहता है भरा हुआ बाल्टी और आप रस्सी से ऊपर की तरफ खींचते हैं तो उसके भार में कमी का आभास होता है। ठीक है, भार में यह आभासी जो कमी होता है द्रव के द्वारा वस्तु पर ऊपर की ओर लगाए गए बल के कारण होता है। इस बल को ही उत्प्लावन बल या उत्क्षेप कहते हैं। उत्क्षेप वस्तु के द्वारा हटाए गए द्रव के गुरुत्व केंद्र पर कार्य करता है, जिसे उत्प्लावन केंद्र कहते हैं। इसके बाद है आर्किमिडीज का सिद्धांत। जब कोई वस्तु किसी द्रव में पूर्ण या आंशिक रूप से डुबाई जाती है तो क्या होता है? डुबाई जाती है तो उसके भार में कमी प्रतीत होती है। भार में यह आभासी कमी वस्तु के द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होती है। प्लवन का जो सिद्धांत है इसके बारे में DISCUSS कर लेते हैं। किसी द्रव में स्थित ठोस वस्तु पर निम्न दो बल कार्य करते हैं। पहला वस्तु का भार W जो ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर कार्य करता है और द्रव का वस्तु पर उत्क्षेप F जो ऊर्ध्वाधर दिशा में ऊपर की तरफ जो है कार्य करता है। उत्क्षेप F का मान वस्तु के द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होता है। किसी द्रव में वस्तु का डूबना या तैरना इन दोनों बलों के जो है आपेक्षिक मान पर निर्भर करता है, जिसकी निम्न अवस्थाएँ संभव है। पहला, यदि W बड़ है F से तो इस दिशा में क्या होगा? परिणामी बल जो है W minus F नीचे की ओर कार्य करेगा, यानी वस्तु द्रव में डूब जाएगी। यदि W बराबर F हो तो इस दशा में वस्तु द्रव में जहाँ होगा वहीं पर तैरता रहेगा। और तीसरा कंडीशन W आ, मतलब कि क्या है, W जब F से छोट हो जाए मतलब कम हो जाए तो इस दशा में वस्तु स्वतंत्र छोड़ देने पर ऊपर की ओर उठने लगेगी। कि किसी ठोस का कितना भाग किसी द्रव में डूबेगा यह द्रव तथा ठोस के आपेक्षिक घनत्व पर निर्भर करता है। इसकी गणना निम्न संबंधों के द्वारा की जा सकती है।
ठोस के डूबे भाग का आयतन बराबर क्या होता है? ठोस के डूबे भाग का आयतन बटा ठोस का कुल आयतन बराबर ठोस का घनत्व बटा द्रव का घनत्व होता है। स्पष्ट है कि अधिक घनत्व वाले द्रव में ठोस का कम भाग डूबेगा तथा कम घनत्व वाले द्रव में अधिक भाग डूबेगा। यदि ठोस का घनत्व द्रव के घनत्व के बराबर हो तो ठोस द्रव में तैरेगा। इस पर आधारित पहला प्रश्न है कि वर्षा की बूंद की गोलाकार आकृति का जो कारण है वो क्या है? वर्षा की बूंद की गोलाकार आकृति का जो कारण है वो क्या कारण है आपको बताना है। कारण है पृष्ठ तनाव। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। देखिए, किसी दिए गए आयतन के लिए गोलाकार आकृति के पृष्ठ क्षेत्रफल अन्य आकृतियों के पृष्ठ के क्षेत्रफल से कम होता है और पृष्ठ तनाव के गुण के कारण किसी द्रव का स्वतंत्र पृष्ठ न्यूनतम क्षेत्रफल घेरने का प्रयास करता है, अतः वर्षा की बूंदें गोलाकार होती है। इसके बाद सेकंड प्रश्न है, पानी की बूंद गोलाकार होती है, क्या कारण है? पानी की जो बूंद है वो गोलाकार होती है, इसका कारण है आपको मालूम है पृष्ठ तनाव, यानी इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। तो इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है थर्ड, वर्षा की बूंदें गोलाकार होती है, क्यों होती है? जवाब आपको मालूम है, इसका सही जवाब हो जाएगा जल में पृष्ठ तनाव होता है। फोर नंबर, द्रव बूंद की संकुचित होकर न्यूनतम क्षेत्र घेरने की प्रवृत्ति का कारण होता है, किस कारण? तो पृष्ठ तनाव के कारण। फाइव नंबर, तेल जल के तल पर फैल जाता है, क्यों फैल जाता है? तेल जो होता है वाटर के सरफेस पर, तल पर फैल जाता है, क्यों फैल जाता है? क्योंकि तेल का जो तल होता है इसका तनाव पानी से कम होता है, यानी डी ऑप्शन इसका सही जवाब है। तेल का पृष्ठ या तल जो पृष्ठ तनाव होता है पानी की अपेक्षा कम होना तेल के जल के तल पर फैल जाए, फैल, फैल जाने का कारण है। सिक्स नंबर है, मिट्टी का तेल पानी के ऊपर इसलिए तैरता है, क्यों? मिट्टी का जो तेल है पानी के ऊपर इसलिए तैरता है क्योंकि उसका घनत्व पानी के घनत्व से कम होता है। बी ऑप्शन, मिट्टी के तेल का घनत्व पानी के घनत्व से कम होता है, इसीलिए यह पानी पर तैरता है। सेवन नंबर है, साबुन के बुलबुले के अंदर का जो दाब है, साबुन के बुलबुले के अंदर का जो दाब है वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। देखिए अगर बात करें तो साबुन, साबुन के घोल के बुलबुले बड़े इसलिए होते हैं क्योंकि जल में साबुन घोलने पर उसका पृष्ठ तनाव जो है कम हो जाता है और बुलबुले के अंदर का दाब सदैव जो होता है बाहर के वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। प्रश्न संख्या एट है, यदि साबुन के दो भिन्न भिन्न व्यास के बुलबुले को एक नली के द्वारा एक दूसरे से संपर्क में लाया जाए तो क्या घटित होगा? यदि साबुन के दो विभिन्न व्यास के बुलबुले को एक नली के द्वारा एक दूसरे के संपर्क में लाया जाए तो क्या घटना घटित होगी?
इसका सही जवाब क्या होगा? तो छोटा बुलबुला और छोटा और बड़ा जो बुलबुला है वो और बड़ा हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन इसका सही जवाब है। किसी बुलबुले का आकार उसमें भरी गैस के दाब या पानी के फिल्म के त्रिज्या तथा मोटाई पर निर्भर करता है। छोटे बुलबुले में गैस का दबाव बड़े बुलबुले की अपेक्षा अधिक होता है, अतः नली में एक दूसरे के संपर्क में लाए जाने पर छोटा बुलबुला और छोटा जबकि बड़ा बुलबुला और बड़ा हो जाएगा। नाइन नंबर है, हाइड्रोजन से भरा हुआ पॉलीथीन का गुब्बारा पृथ्वी के स्थल से छोड़ा जाता है तो वायुमंडल में ऊंचाई पर जाने से क्या होता है? हाइड्रोजन से भरा हुआ पॉलीथीन का गुब्बारा, पॉलीथीन से बना जो गुब्बारा होता है, हाइड्रोजन से अगर भर दिया जाता है हाइड्रोजन गैस से, तो पृथ्वी के स्थल से छोड़ा जाता है तो वायुमंडल में वो जाकर क्या होगा? याद रखिएगा, गुब्बारे के अमाप में वृद्धि होगी, यानी सी ऑप्शन इसका सही जवाब है। हाइड्रोजन से भरा हुआ पॉलीथीन का गुब्बारा जब पृथ्वी के स्थल से छोड़ा जाता है तो वायुमंडल में ऊंचाई पर जाने से वायु का घनत्व कम हो जाता है और इसीलिए गुब्बारे के आमाप में वृद्धि होगी। प्रश्न संख्या दस है, जब किसी साबुन के बुलबुले को आवेशित किया जाता है तो निम्न में से क्या घटित होता है? जब किसी साबुन के बुलबुले को आवेशित किया जाता है तो निम्न में से क्या घटित होता है? याद रखिएगा, त्रिज्या बढ़ जाती है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। बुलबुले, देखिए जो बुलबुले होते हैं इनको आवेशित किए जाने से यह फैलेगा और इसकी त्रिज्या जो है बढ़ जाएगी। ग्यारह नंबर है, एक ही पदार्थ से बने चार तार जिनकी बीमाएँ नीचे दी गई हैं, अलग अलग जो है अलग अलग बार एक ही भार से खींचे जाते हैं तो उनमें से एक में अधिक तरंग मतलब कि अधिक दैर्ध्य वृद्धि होगी। एक ही पदार्थ से बने चार तार हैं, एक ही बस, एक ही पदार्थ से, एक ही मेटल से बने चार तार हैं जिनकी बीमाएँ नीचे दी गई हैं, अलग अलग बार एक ही भार से खींचे जाते हैं, उनमें से किस एक में अधिकतम जो है मतलब कि दैर्ध्य वृद्धि होगी? तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा तीन मीटर लंबाई और 1.5 mm वाला तार, यानी सी ऑप्शन। तारों, देखिए जो चार तार हैं, चारों तार एक ही पदार्थ से बने हैं, इसलिए इन सभी के यंग प्रत्यास्था गुणांक बराबर होंगे। तो इस प्रकार अगर बात करें तो आप देख सकते हैं डेल्टा एल समानुपाती एल बटा जो है आर स्क्वायर है। इन तारों की जो धैर्य वृद्धि है, इनकी लंबाई के समानुपाती और इनके व्यास के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होगी। चारों तारों की लंबाई तथा व्यास का मान रखने पर विकल्प सी के तार की धैर्य वृद्धि सर्वाधिक होगी। बारह नंबर है, पूछा गया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन से कथन सही हैं आपको बताना है।
तो देखिए, किरोसिन दीप का उपयोग मुश्किल हो जाता है। यदि केशिकत्व की परिघटना नहीं होती तो क्या होता? किरोसिन दीप का उपयोग यानी जो लालटेन है वो जल नहीं पाता। क्या यह सही है? बताइए। बिल्कुल सही है। कोई मृदु पेय का उपभोग करने के लिए स्ट्रो का जो है प्रयोग नहीं कर पाता, क्या यह सही है? यह कथन सही नहीं है। ये केशिकत्व की जो क्रिया है ये इस पर आधारित नहीं है। स्याही सोख पात्र काम करने में विफल हो जाता है, बिल्कुल सही। और बड़े पेड़ जिन्हें हम अपने चारों ओर देखते हैं पृथ्वी पर ये नहीं उगते। तो पहला, तीसरा और चौथा बिल्कुल सही है केशिकत्व के बारे में, तो आपका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। बहुत कम भीतरी व्यास वाली कांच के नली को केशिका नली कहते हैं। और जब हम केशिका नली को किसी द्रव में इस प्रकार सीधा खड़ा रखते हैं कि इसका एक सिरा द्रव के सतह से नीचे और दूसरा ऊपर, तो प्राय द्रव इस नली में कुछ ऊंचाई तक जो है चढ़ जाता है। यदि नली कम लंबाई की होगी तो द्रव अधिक से अधिक जो है इसके ऊपर सिरे तक जो है चढ़ता है, किंतु बाहर निकलकर गिरता नहीं। द्रव की या द्रव का जो केशिका नली है इसमें इस प्रकार चढ़ना या नीचे गिरना केशिकत्व कहलाता है, याद रखिएगा। और यह घटना द्रव और नली के कणों के बीच परस्पर आसंजक बल के कारण होती है। किस बल के कारण होती है? आसंजक बल के कारण होती है, इसको ध्यान में रखना है। देखिए, प्रकृति केशिका क्रिया का बहुत बढ़िया उपयोग करती है। पेड़ पौधों के जड़ जो होते हैं वो बारीक शाखाएं केशिका नलियों की भांति कार्य करके धरती से पानी और उसमें घुले हुए पोषक तत्वों को ग्रहण करती हैं। केशिका क्रिया के फलस्वरूप ही लालटेन की बत्ती तेल के ऊपर पहुंचती है और ब्लाटिंग पेपर स्याही सोखता है और तौलिया हमारे शरीर का पानी केशिका क्रिया में द्रव बिना जो है किसी बाह्य बल के मदद से गुरुत्वाकर्षण से विपरीत दिशा में और जो है संकीर्ण नली में चढ़ता है, जबकि स्ट्रॉ के द्वारा मृदु पेय का उपभोग करने में मुख के द्वारा सहायक बल जो है आरोपित किया जाता है। तेरह नंबर है, निम्नलिखित में से किस एक के लिए केशिकत्व एकमात्र कारण नहीं है? तो आपको मालूम है इसका सही जवाब है पौधे की जड़ों से जल का इसके पर्ण समूह की ओर बढ़ना, तो डी ऑप्शन। दैनिक जीवन में केशिकत्व के अनेक एग्जाम्पल मिलते हैं। सोखते के द्वारा स्याही का सोखना, भूमिगत जल का ऊपर चढ़ना, सूती कपड़े पर जल की बूंद का फैलना, लालटेन और लैंप के बत्ती में तेल का चढ़ना, पौधे के जड़ों से जल के इसके पर्ण समूह की ओर बढ़ने के लिए केशिकत्व के अतिरिक्त प्रस्वेदन, ससंजन आदि क्रियाएं भी उत्तरदायी हैं। चौदह नंबर है, बत्ती वाले स्टोव में किरोसिन के बत्ती में ऊपर चढ़ने का कारण क्या है? बत्ती वाला जो स्टोव होता है स्टोव, इसमें किरोसिन के बत्ती में जो ऊपर चढ़ने का कारण है वो कारण क्या है आप बताइए।
तो किरोसिन के बत्ती के बत्ती में जो किरोसिन ऊपर की तरफ चढ़ता है, इसका कारण है पृष्ठ तनाव। बत्ती बत्ती वाले जो स्टोव होते हैं, इसमें किरोसिन के बत्ती में ऊपर चढ़ने का जो कारण है तेल का पृष्ठ तनाव है, और पृष्ठ तनाव के कारण केशिका केशिकाकर्षण होता है, जिसके फलस्वरूप द्रव पतली से पतली नली में प्रवेश कर ऊपर चढ़ सकते हैं। पंद्रह नंबर है, एक केस नली में जल की अपेक्षा एक तरल अधिक ऊंचाई तक चढ़ता है, इसका कारण क्या है? एक केस नली में जल की अपेक्षा एक तरल अधिक ऊंचाई तक चढ़ता है, तो इसका कारण है तरल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा ज्यादा है। तरल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा ज्यादा है, ठीक है। केस नली में तरल अपने पृष्ठ तनाव के अनुपात में चढ़ता है, जिसका तरल का पृष्ठ तनाव जितना ज्यादा होगा वह उतनी ज्यादा ऊंचाई तक चढ़ेगा, याद रखिएगा। इसके बाद 16 नंबर है, जब किसी झील की तली से उठकर वायु बुलबुला ऊपरी सतह तक आएगा तो उसका आकार में क्या परिवर्तन आएगा? जब किसी झील की तली से उठकर वायु बुलबुला ऊपरी सतह तक आएगा तो उसका आकार क्या होगा? बढ़ जाएगा। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। जब वायु का बुलबुला झील के तली से उठकर ऊपर की ओर आने लगता है तो तली की अपेक्षा ऊपर की ओर दाब बढ़ने लगता है, सॉरी दाब घटने लगता है, जिसके कारण वायु के बुलबुले का आयतन बढ़ जाता है। सत्रह नंबर है, हवाई जहाज से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है, क्या कारण है? हवाई जहाज से यात्रा करते हैं, अगर आपके पास पेन है तो पेन से स्याही निकलने लगता है, इसका कारण है वायु दाब में कमी। वायु वायु दाब में कमी के कारण जो है पेन से स्याही निकलने लगता है जब हवाई जहाज से यात्रा करते हैं तो। अधिक ऊंचाई पर जाने पर दाब जो है कम होता जाता है, प्रेशर कम होता जाता है, इस कारण ऊंचाई पर पहुंचने पर बाह्य वायुमंडलीय दबाव और पेन के अंदर स्याही के दबाव का साम्य भंग हो जाता है और पेन के अंदर स्याही का दाब अधिक होने के कारण यह बाहर की ओर निकल पड़ती है। अठारह नंबर है, ऑटोमोबाइल्स के हाइड्रोलिक ब्रेक के कार्य करने का सिद्धांत क्या है? ऑटोमोबाइल्स के हाइड्रोलिक ब्रेक के कार्य करने का जो सिद्धांत है वो है आपका पास्कल का नियम। पास्कल के नियम के अनुसार ये जो है सिद्धांत कार्य करता है। हाइड्रोलिक के जो ऑटोमोबाइल्स के जो हाइड्रोलिक ब्रेक है, हाइड्रोलिक ब्रेक, हाइड्रोलिक प्रेस तथा हाइड्रोलिक लिफ्ट पास्कल के नियम पर आधारित है। पास्कल के नियम के अनुसार यदि गुरुत्वीय प्रभाव को नगण्य माना जाए तो संतुलन की अवस्था में किसी द्रव के भीतर प्रत्येक स्थान पर समान दाब रहता है। उन्नीस नंबर है, बैरोमीटर पठन में अचानक गिरावट हो जाने से निम्नलिखित में से कौन सी एक मौसम दशा जो है इंगित होती है? बैरोमीटर पठन में अचानक अगर गिरावट आ जाता है तो कौन सी घटनाएं घटित होने के लिए जो है ये उत्तरदायी हो जाता है?
याद रखिएगा, अगर बैरोमीटर पठन में अचानक गिरावट हो जाए तो तूफानी मौसम होने की आशंका जताई जाती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए, अगर बात करें तो वायुमंडलीय या जो वायु दाब होता है, वायु दाब या बैरोमीटर की रीडिंग में अचानक गिरावट आ जाता है तो यह मतलब कि पता चलता है कि मौसम तूफानी होगा। नीचे दिए गए चार छिद्रों वाले एक फवारे के चित्र पर ध्यान दीजिए। चार छिद्र हैं, one two three and four. फवारे के कौन से छिद्र से पानी अधिकतम दूरी तक जो है फेंका जाएगा? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा, बताइए, किस छिद्र के माध्यम से फवारे का जो पानी होगा सबसे ज्यादा दूरी पर जाकर गिरेगा? तो इसका सही जवाब है छिद्र नंबर वन से, डी ऑप्शन। कैसे? किसी फवारे के छिद्रों से निकलने वाले जल की गति के मापन के लिए याद रखिएगा टोरिसेली के नियम के अनुसार जो है भी बराबर अंदर रूट टू जी एच, जहां जी गुरुत्वीय त्वरण, एच फवारे के जल स्तर से किसी छिद्र की दूरी, और छिद्र जो वन है जल स्तर से सर्वाधिक दूरी पर है, जो छिद्र वन है वो जल स्तर से सर्वाधिक दूरी पर है, अतः सूत्र भी बराबर अंदर रूट टू जी एच होता है, तो छिद्र वन से निकलने वाले जल की गति सर्वाधिक होगी और इसी छिद्र से पानी अधिकतम दूरी तक फेंका जाएगा। इक्कीस नंबर है, एक तरल किसी सिलेंडर, अ, सिलेंडर आकार पाइप में धारारेखीय रीति से बह रहा है तो पाइप के अक्ष वाले खंड में प्रवाह की परिच्छेदिका या प्रोफाइल होगा। मैप को देखिए, जो फिगर है उसको आप देखिए और बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, ये वाला। कैसे? देखिए, धारारेखीय गति में पाइप के पास परतों की गति न्यूनतम होती है, ठीक है, और जैसे जैसे पाइप से दूर जाते हैं परतों की गति बढ़ती जाती है, याद रखिएगा। बाईस नंबर है, ताप बढ़ने के साथ द्रव की श्यानता में क्या परिवर्तन होता है? ताप बढ़ता है तो द्रव की जो श्यानता होती है वो घटती है। द्रव का वह गुण जिसके कारण द्रव अपनी भिन्न भिन्न परतों में होने वाली सापेक्ष गति का विरोध करता है श्यानता कहलाता है, और द्रव की श्यानता ताप के बढ़ने पर घट जाती है, और यही कारण है कि जून माह में सीरा जनवरी माह के तुलना में कम श्यान होता है। सबसे ज्यादा श्यानता होती है किसमें? सबसे ज्यादा श्यानता किसमें होती है बताइए, इसका सही जवाब क्या होगा?
इसका सही जवाब हो जाएगा सबसे ज्यादा जो श्यानता होती है वो होता है आपका शहद में। शहद की श्यानता सबसे ज्यादा होती है। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। जो द्रव जितने अधिक गाढ़े होते हैं वे उतने ही अधिक श्यान होते हैं। शहद और ग्लिसरीन की श्यानता पानी के तुलना में अधिक होती है। श्यानता का जो क्रम है, शहद का सबसे ज्यादा, खून का, उसके बाद जल का, उसके बाद वायु का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो जल है जीरो डिग्री मतलब कि डिग्री सेंटीग्रेड पर अगर बात करें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सेंटीग्रेड है, यहाँ पे श्यानता जो है दिया गया है, जैसे 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे और 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर कितना श्यानता होता है। रक्त का आप देख सकते हैं, मशीन का तेल को देख सकते हैं, जो मशीन का तेल है ग्लिसरीन की श्यानता, शहद का और इसके बाद वायु का। 24 नंबर है, निम्न में से कौन सा सबसे अधिक श्यान है? तो आपको मालूम है शहद, शहद की श्यानता सबसे ज्यादा होती है। श्यानता किसी तरल का वह गुण होता है जिसके कारण वह किसी बाहरी प्रतिबल या अपरूपक प्रतिबल के कारण अपने को विकृत करने का विरोध करता है। तो दिए गए विकल्प में सबसे अधिक श्यान शहद है। इसके बाद प्रश्न संख्या 25, कथन एक कह रहा है कि तापमान में वृद्धि के साथ ग्लिसरीन की श्यानता जो है बढ़ जाती है, कारण आर तापमान में वृद्धि अणुओं की गतिज ऊर्जा को बढ़ा देती है। इन दोनों में से कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए, तापमान में वृद्धि अणुओं की गतिज ऊर्जा को बढ़ा देती है, यह कथन गलत है, लेकिन जो सॉरी ये कथन सत्य है, तापमान में वृद्धि के साथ ग्लिसरीन की श्यानता बढ़ जाती है, ये कथन गलत है। तो आपका ए कथन गलत हो जाता है, आर कथन सही है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। तापमान में वृद्धि के साथ किसी द्रव यानी ग्लिसरीन आदि की श्यानता बढ़ने के बजाय जो है घट जाती है और तापमान में वृद्धि अणुओं की गतिज ऊर्जा को बढ़ा देती है, ये गलत हो जाता है, आर सही है। 26 नंबर है, कड़े जाड़े में यानी कड़ाके के ठंड में झील की सतह जो है हिमशीतित हो जाती है, बर्फ से जम जाती है, किंतु उसके तल में जल द्रव अवस्था में बना रहता है, यह किस कारण से होता है? कड़ाके की ठंड में झील की जो सतह होती है बर्फ से जम जाती है, लेकिन उसके तल में या तल के जो सरफेस होता है उसके अंदर जल जो होता है आ, मतलब कि liquid फॉर्म में होता है, यह किस कारण होता है आपको बताना है। अगर बात करें तो जल की जो सघनता होता है चार डिग्री सेंटीग्रेड पर अधिकतम होती है, तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चार डिग्री सेंटीग्रेड पर जल का आयतन न्यूनतम और घनत्व अधिकतम होता है। झीलों और नदियों की केवल झील और जो नदियाँ हैं इनकी केवल ऊपरी सतह के जमने में पानी के अनियमित प्रसार की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। जाड़े के दिनों में वायुमंडलीय तापमान जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से कम हो जाने पर झील और नदियों के ऊपरी सतह जो है ठंडी होने लगती है।
जब सतही जल का तापमान चार डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है तब वह अधिकतम घनत्व के कारण नीचे बैठ जाता है और नीचे की परत में विद्यमान जल को जो है ऊपर की ओर विस्थापित कर देता है और यह प्रक्रिया तब तक चलती रहती है जब तक संपूर्ण जल का तापमान चार डिग्री सेंटीग्रेड नहीं हो जाता। अंततः जब जल का तापमान चार डिग्री सेंटीग्रेड से कम होने लगता है तो उसका घनत्व कम होने लगता है। परिणाम स्वरूप सतही जल नीचे विस्थापित नहीं होता, सतही जल जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर जम जाता है, जबकि सतह के नीचे विद्यमान जो जल होते हैं इनका तापमान चार डिग्री सेंटीग्रेड ही रहता है और झील के ऊपरी हिमशीतित सतह उष्मारोधी का कार्य करती है और जल में विद्यमान उष्मा को बाहर नहीं जाने देती। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं सत्ताईस नंबर। शीतकाल में जब झील की ऊपरी सतह का पानी बर्फ में बदल जाता है फिर भी जलीय जंतु जीवित रहते हैं, ऐसा क्यों? ऐसा कैसे संभव हो पाता है? शीतकाल में जब झील के ऊपर की जो सतह होता है बर्फ से जम जाता है तो उसके सतह के अंदर जो जलीय जंतु रहते हैं वो जीवित रहते हैं, ऐसा क्यों होता है? इसका कारण क्या है? तो आपको मालूम है पानी का घनत्व चार डिग्री सेंटीग्रेड पर सबसे अधिक होता है, जिससे बर्फ का ऊपरी जो सतह होता है नीचे, ऊपरी जो सतह है इसके नीचे पानी रहता है, तो चार डिग्री सेंटीग्रेड पर सबसे अधिक होता है पानी का घनत्व। तो बर्फ के ऊपरी सतह के नीचे पानी जो है liquid फॉर्म में रहता है, जमता नहीं है। शीतकाल में झील के ऊपरी परत जो होता है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड तक ठंडा होने पर बर्फ बन जाता है, लेकिन नीचे का जो जल होता है चार डिग्री सेंटीग्रेड पर द्रव अवस्था में रहता है। इसे झील या तालाबों में बर्फ के नीचे चार डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी रहता है, जिसमें मछलियाँ और अन्य जलीय जंतु जीवित रहते हैं। अट्ठाईस नंबर है बर्फ जमी झील के अंदर, बर्फ जमी जो झील है इसके अंदर मछलियाँ जीवित रहती हैं, क्यों? तो आपको मालूम है ऐसा क्यों होता है। इसका सही जवाब है झील की तली पर जो जल है वो नहीं जम पाता है, सी ऑप्शन। उनतीस नंबर है वस्तु की मात्रा बदलने पर क्या अपरिवर्तित रहेगा? वस्तु की मात्रा बदलने पर क्या अपरिवर्तित रहेगा? तो इसका सही जवाब है घनत्व, डी ऑप्शन। प्रश्न संख्या थर्टी है, जल के आयतन में क्या परिवर्तन होगा यदि तापमान 9 डिग्री सेंटीग्रेड से गिराकर 3 डिग्री सेंटीग्रेड कर दिया जाता है? तो जल के आयतन में क्या परिवर्तन आएगा यदि उसकी टेम्परेचर 9 डिग्री सेंटीग्रेड से 3 डिग्री सेंटीग्रेड कर दिया जाए तो?
तो याद रखिएगा, इस कंडीशन में आयतन पहले घटेगा और बाद में फिर बढ़ेगा। तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। 9 डिग्री सेंटीग्रेड से 4 डिग्री सेंटीग्रेड, याद रखिएगा 9 डिग्री से 4 डिग्री सेंटीग्रेड तक यदि जल का तापमान गिरा दिया जाए तो 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर जल का घनत्व अधिकतम हो जाता है। घनत्व आयतन के व्युत्क्रमानुपाती होता है, लिहाजा 4 डिग्री सेंटीग्रेड तक घनत्व बढ़ने पर आयतन क्या होगा, घटेगा और बाद में बर्फ जमने की प्रक्रिया में घनत्व घटने पर आयतन बढ़ेगा। 31 है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन दिया गया है, इन तीनों में से कौन कौन से कथन सत्य हैं आपको बताना है। पहला कथन है 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर भाप तथा 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर उबलते जल में ऊष्मा की मात्रा एक समान होती है। क्या यह सही है? यह सही कथन नहीं है। बर्फ के संगलन गुप्त ऊष्मा तथा जल की वाष्पन गुप्त ऊष्मा बराबर होती है। क्या यह सही है? नहीं। वातानुकूलक में कक्ष आयु में वाष्पित कुंडली में ऊष्मा का निष्कर्षण होता है तथा द्रवणित कुंडली पर ऊष्मा का निरसन होता है, बिल्कुल सही है। तो डी यानी केवल तीसरा स्टेटमेंट सही है। 100 डिग्री सेंटीग्रेड के 1 ग्राम द्रव्यमान के जल की अपेक्षा 100 डिग्री सेंटीग्रेड के 1 ग्राम वाष्प में पाँच सौ छह, पाँच सौ छत्तीस कैलोरी ऊष्मा अधिक होती है और बर्फ के संगलन की गुप्त ऊष्मा 80 कैलोरी प्रति ग्राम होती है, जबकि जल के वाष्पन की गुप्त ऊष्मा 536 कैलोरी प्रति ग्राम होती है। इस प्रकार पहला और दूसरा कथन गलत है, जबकि तीसरा सही है। वातानुकूलन में कक्ष आयु में वाष्पित कुंडली में ऊष्मा का निष्कर्षण होता है और द्रवणित कुंडली में ऊष्मा का निरसन होता है। बत्तीस नंबर है, पानी का आपेक्षिक घनत्व सर्वाधिक निम्नलिखित ताप पर होता है। पानी का आपेक्षिक घनत्व निम्नलिखित आपको बताना है कि सर्वाधिक जो निम्नलिखित ताप पर होता है वो कितना डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है। तो आपको मालूम है चार डिग्री सेंटीग्रेड से। अधिकांश द्रवों को गर्म करने पर उनके आयतन में वृद्धि परंतु घनत्व में कमी होती है, लेकिन पानी का व्यवहार जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से चार डिग्री सेंटीग्रेड के बीच ठीक उल्टा होता है। यदि किसी पात्र में जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी को लेकर गर्म किया जाए तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से चार डिग्री सेंटीग्रेड तक आयतन घटता है और एवं घनत्व जो है बढ़ता है। चार डिग्री सेंटीग्रेड से जो चार डिग्री सेंटीग्रेड है इस पर पानी का जो आयतन होगा न्यूनतम और घनत्व अधिकतम होता है। तैतीस नंबर, किस ताप पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है? किस ताप पर पानी का जो घनत्व होता है वो अधिकतम होता है? तो चार डिग्री सेंटीग्रेड पर।
आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 34, जल का अधिकतम घनत्व होता है। जल का अधिकतम घनत्व होता है 277 केल्विन पर, बी ऑप्शन। केल्विन में कैसे निकालिएगा? गर्म करने पर 0 डिग्री से 4 डिग्री तक जो है जल का घनत्व बढ़ता है, लेकिन आयतन कम होता है, और 4 डिग्री पर जल का आयतन न्यूनतम तथा घनत्व अधिकतम होता है। तो से, देखिए सेल्सियस से केल्विन में परिवर्तन करने के लिए सेल्सियस में 273 आप जोड़िएगा तो आपको जो है केल्विन प्राप्त हो जाएगा। तो केल्विन कितना होगा? तो दो, एक केल्विन बराबर 273 होता है, तो चार और प्लस दो सौ तिहत्तर, दो सौ सतहत्तर केल्विन पर जल का घ-, घनत्व जो होगा वो अधिकतम होता है। 35 नंबर जो प्रश्न है, यदि किसी गैस का आयतन 27 डिग्री सेंटीग्रेड पर संपीड़ित मूल का आधा रह जाए तो उससे किस ताप तक या किस टेम्परेचर तक गर्म किया जाए कि पुनः मूल आयतन प्राप्त कर सके। यदि किसी गैस का आयतन 27 डिग्री सेंटीग्रेड पर संपीड़ित मूल का आधा रह जाए तो उसे किस ताप तक गर्म किया जाए कि पुनः मूल आयतन प्राप्त कर सके। इसका सही जवाब क्या होगा आप बताइए। इसका सही जवाब है 327 डिग्री सेंटीग्रेड। इसको निकालिएगा तो इतना ही आएगा। ठीक है, गैस के नियम जो है, इस नियम से आप निकालिएगा, सूत्र है we one बटा we to बराबर टी वन बटा टी टू। तो इसको निकालिएगा तो हल क्या आएगा, 327 डिग्री सेंटीग्रेड। 36 नंबर, किस नियम के अनुसार समान ताप और दाब पर सभी गैसों के निश्चित आयतन में अणुओं की संख्या समान होती है? किस नियम के अनुसार समान ताप और दाब पर सभी गैसों के निश्चित आयतन में अणुओं की संख्या समान होती है? तो इसका सही जवाब है अवोगाद्रो का नियम। अवोगाद्रो का नियम याद रखिएगा, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अवोगाद्रो का नियम क्या कहता है, इससे पहले हम लोगों ने शुरू में ही डिस्कस किया था। अवोगाद्रो के नियम के अनुसार अगर बात करें तो समान ताप और दाब पर सभी आदर्श गैसों का समान आयतन में कणों या अणुओं की संख्या समान होती है। दूसरे शब्दों में अगर बात करें, जब ताप और दाब नियतांक हो तब किसी गैस का आयतन उस गैस में मोलों की संख्या के समानुपाती होता है। अवोगाद्रो के नियम के गणितीय अभिव्यक्ति निम्नवत हैं, आप देख सकते हैं। V बराबर K इंटू एन या we one बटा एन वन बराबर we to बटा एन टू, जहां एन गैसों के मोलों की संख्या के नियतांक और V आयतन है। सैंतीस नंबर है, निम्न में से किन परिस्थितियों में एक कंटेनर में भरे हुए कार्बन डाइऑक्साइड के अणुओं के बीच की दूरी बढ़ेगी? निम्न में से किन परिस्थितियों में एक कंटेनर में भरे हुए कार्बन डाइऑक्साइड के अणुओं के बीच की दूरी जो है बढ़ेगी, इसका कारण या वो परिस्थिति क्या है आपको बताना है। पहला परिस्थिति है कंटेनर का आयतन बढ़ाने पर, दूसरा है कंटेनर से कुछ कार्बन डाइऑक्साइड गैस लीक होने पर। पहला और दूसरा इसके संदर्भ में मतलब कि आपका आ, सही है, पहला और दूसरा डी में दिया है।
गैसों का कोई निश्चित आयतन यानी वॉल्यूम या शेप नहीं होता है, उन्हें जितना भी स्थान उपलब्ध होता है वे उसे घेर लेती हैं। कंटेनर का आयतन बढ़ने पर आयत और कंटेनर से कुछ कार्बन डाइऑक्साइड गैस का रिसाव होने पर कंटेनर में भारी कार्बन डाइऑक्साइड के अणुओं के बीच की दूरी बढ़ेगी, जबकि यह दूरी वायु दाब को बढ़ाने या कंटेनर में और कार्बन डाइऑक्साइड भरने पर कम हो जाएगी। अड़तीस नंबर है, कथन ए कह रहा है कि लोहे का एक गोला पारद पर तैरता है, पारा पर तैरता है, लोहा का एक गेंद है, ये पारा पर तैरता है किंतु पानी में डूब जाता है, ऐसा क्यों? कारण आर, लोहे का आपेक्षिक घनत्व पारा के आपेक्षिक घनत्व से अधिक होता है, वो इसलिए ऐसा होता है। क्या ये दोनों सही है? तो देखिए इसमें जो सही है वो ए सही है लेकिन आर गलत है, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। लोहे का गोला जो होता है मरकरी पर तैरता है लेकिन पानी में डूब जाता है, कारण है जो मरकरी है इसका आपेक्षिक घनत्व लोहे के आपेक्षिक घनत्व से अधिक होता है, जबकि पानी का लोहे से कम होता है। 39 है, लोहे की कील पारे पर क्यों तैरती है जबकि पानी में डूब जाती है? वही कंडीशन है, आपको मालूम है। इसका सही जवाब क्या होगा? लोहे का घनत्व पानी से अधिक, पारे से कम, इसलिए पारे में जो कील होता है वो तैरता है लेकिन पानी में ये डूब जाता है। 40 नंबर, एक सुई पानी में डूब जाती है जबकि लोहे से बना जहाज पानी पर तैरता है, ऐसा क्यों? एक सुई ये काफी छोटा होता है, कम भार का होता है लेकिन पानी में डूब जाता है, लेकिन लोहे से बना जो जहाज होता है काफी बड़ा होता है, भारी होता है, लेकिन ये पानी पर तैरता रहता है। इसका कारण क्या है? इसका कारण है गुरुत्वाकर्षण बल, सॉरी ऑप्शन को देखिए, जल्दबाजी में ऐसा हो जाता है। इसका सही जवाब हो जाएगा सुई का आपेक्षिक घनत्व उसके द्वारा हटाए हुए पानी के आपेक्षिक जो घनत्व होता है उससे अधिक होता है। किसी वस्तु का आपेक्षिक घनत्व उस वस्तु के भार और उस वस्तु के द्वारा हटाए गए जल के भार के अनुपात को प्रदर्शित करता है। शुद्ध जल का आपेक्षिक घनत्व एक होता है। वे वस्तुएँ जिनका आपेक्षिक घनत्व एक से कम होता है वे तैरती हैं, जबकि जिन वस्तुओं का आपेक्षिक घनत्व एक से अधिक होता है वे जल में डूब जाती हैं। 41 है, लोहे की सुई पानी की सतह पर किस कारण से तैरती रहती है? इसमें है गुरुत्वाकर्षणीय बल के कारण, पृष्ठ तनाव के कारण, पानी के उत्प्लावन बल के कारण या श्यानता बल के कारण। मुझे ऑप्शन बोलना चाहिए था 41, 40 में, तो मैंने उसको बोल दिया था, तो मैं ऑप्शन बोलने की कोशिश कर रहा था क्या कारण है। तो सेम क्वेश्चन सेम जवाब हो जाएगा। बताइए लोहे की जो सुई है पानी की सतह पर किस कारण से तैरती रहती है? इसका सही जवाब है पृष्ठ तनाव के कारण, यानी बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। पृष्ठ तनाव के कारण जो है ऐसा होता है। पानी के ऊपरी सतह के जो अणु होते हैं इनके ससंजन बल के कारण उत्पन्न पृष्ठ तनाव जब सुई के गुरुत्व बल के या जो गुरुत्व बल होता है सुई का उसको जब संतुलित कर देता है तब लोहे की सुई पानी पर तैरने लगता है।
42 है, जब कुएँ से पानी की बाल्टी को ऊपर खींचते हैं तो हमें महसूस होती है कि बाल्टी जो है वो क्या हो रहा है। जब कुएँ से पानी को, बाल्टी से भरे पानी को निकालते हैं, ऊपर खींचते हैं तो हमें किस प्रकार का महसूस होता है? पानी की सतह से ऊपर जो है जो है बाल्टी भारी होगी ऐसा महसूस होता है, लेकिन पानी के अंदर जब बाल्टी रहता है तो हल्का महसूस होता है। आर्किमिडीज के प्लवन सिद्धांत के अनुसार किसी भी वस्तु का भार पानी में कम और पानी के सतह के ऊपर अधिक प्रतीत होता है। वस्तु के भार में प्रतीत कमी पानी के द्वारा वस्तु पर ऊपर के दिशा में लगाए गए बल के कारण होता है और यह कमी वस्तु के द्वारा विस्थापित जल के भार के बराबर होती है। 43 है, एक भारहीन गुब्बारे में 200 ग्राम जल भरा गया है, इस जल, इसका जल में भार होगा, क्या होगा? एक भारहीन गुब्बारे में 200 ग्राम जल जो है भरा गया है, इस जल का जो भार होगा वो क्या होगा आपको बताना है। तो शून्य होगा, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। जब कोई वस्तु जल में आंशिक या पूर्ण रूप से डुबाई जाती है तब उसके भार में कमी आ जाती है, यह आभासी कमी उसके द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होती है। चूँकि गुब्बारे में जल के अंदर ऊपर और नीचे दोनों ओर जो है उत्प्लावन बल लगता है, तब जल में गुब्बारे का जो भार होगा वो शून्य होगा। भार माइनस भार माइनस उत्प्लावन बल 200 माइनस 200 यानी जीरो, जल में गुब्बारे का भार शून्य हो जाएगा। बादलों के वायुमंडल में तैरने का कारण है उनका कम ताप, उनका कम वेग, दाब या घनत्व। तो बादलों के वायुमंडल में तैरने का जो कारण है उनका कम घनत्व यानी डी ऑप्शन। देखिए, गर्मी के दिनों में वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प गर्मी पाकर गर्म होती है, जिससे जलवाष्प का घनत्व घटता है। घनत्व घटने के कारण जलवाष्प हल्की होकर ऊपर उठती है और वायुमंडल के ऊपरी भाग में दाब और ताप कम होने के कारण ये जलवाष्प फैलती है और पानी की छोटी-छोटी बूंदों में परिवर्तित होकर तैरती रहती हैं। इसी को बादल कहते हैं, क्लाउड कहते हैं। समुद्र में प्लवन करते हुए आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र के सतह से ऊपर होता है? समुद्र में प्लवन करते हुए, तैरते हुए आइसबर्ग का जो है भाग है वो कितना भाग समुद्र के सतह के ऊपर होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा वन बटा नाइन भाग। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। शुद्ध जल के बर्फ में परिवर्तित होने पर 4 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर बर्फ का घनत्व जल के घनत्व का एक बटा नौवा भाग हो जाता है। शुद्ध जल में बर्फ का 90% भाग पानी के अंदर और 10% भाग पानी के बाहर होना चाहिए। आर्कटिक और अंटार्कटिक महासागरों में प्लावी बर्फ दिखाई पड़ती है। जल के ऊपर बर्फ का केवल वन बाई नाइनवा भाग हम देख पाते हैं। प्लावी बर्फ का एट बटा नाइनवा भाग जल के सतह के अंदर बना रहता है, क्योंकि समुद्री जल लवणीय होता है, अधिक घनत्व होता है, लेकिन इससे निर्मित बर्फ लवणीय नहीं होती, वह शुद्ध होती है। क्योंकि प्रश्न में समुद्र में प्लवन करते हुए आइसबर्ग का सतह से ऊपर का भाग पूछा गया है, तो ए विकल्प सही जवाब हो जाएगा वन बाई नाइन भाग। पानी के एक गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघल जाती है तो पानी के स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
पानी के एक ग्लास है, उसमें आप एक बर्फ का टुकड़ा डालते हैं या बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पूरी तरह से पिघल जाए, पानी में मिल जाए, तो पानी के स्तर में क्या प्रभाव होगा आपको बताना है। तो देखिए पानी का जो स्तर है इस, इसमें कोई परिवर्तन नहीं आएगा, जितना है उतना ही रहेगा। 47 बर्फ का एक टुकड़ा पानी से लबालब भरे बीकर में तैर रहा है, जब पूरी बर्फ पिघल जाए तब क्या होगा? वही जवाब हो जाएगा, आपको मालूम है, इसका सही जवाब हो जाएगा क्या? तो पान, देखिए जो पानी का आ, पानी से भरा लबालब जो बीकर है, अगर बर्फ का टुकड़ा उसमें पिघल जाता है तो जल के स्तर में कोई बदलाव नहीं होगा। इसके बाद 48 है, पानी के 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर शरीर जो है तैरता है, यदि तापमान 100 डिग्री हो जाए तो क्या हो जाएगा? पानी के 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर शरीर जो है तैरता है, तापमान अगर 100 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाए तो क्या हो जाएगा? तो शरीर डूब जाएगा, जाहिर सी बात है। द्रवों को गर्म करने पर उनके आयतन में वृद्धि परंतु घनत्व में कमी होती है। 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर शरीर पानी में तैरता है क्योंकि शरीर का घनत्व 4 डिग्री सेंटीग्रेड जल के घनत्व से कम होता है। जब तापमान 100 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाए तो पानी का घनत्व शरीर की अपेक्षा कम हो जाएगा और शरीर डूब जाएगा। 49 समुद्र में नदी की अपेक्षा तैरना आसान होता है क्यों? समुद्र में नदी की अपेक्षा तैरना आसान क्यों होता है? वो इसलिए होता है कि समुद्री जल नमकीन होता है। देखिए सोडियम क्लोराइड तथा अन्य लवणों की अधिकता के कारण समुद्री जल नमकीन होता है। समुद्री जल का घनत्व अधिक होता है, उसमें उत्प्लावकता जो होती है वो अधिक होती है, इसलिए समुद्र के जल में तैरना आसान होता है। फिफ्टी नंबर प्रश्न है, एक पिंड का अधिकतम भार निम्नलिखित में से किसमें होता है? एक पिंड का अधिकतम भार निम्नलिखित में से किसमें मतलब कि होता है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? Hydrogen, C option. किसी पिंड का द्रव्यमान सदैव नियत रहता है, उसका भार दो चीजों पर निर्भर करता है, एक गुरुत्व बल पर, दूसरा पिंड पर लगने वाले उत्क्षेप बल। दिए गए विकल्प में हाइड्रोजन बल, हाइड्रोजन जो है सबसे हल्का है और विरल माध्यम है, उसके द्वारा लगाए गए उत्क्षेप बल सबसे कम होगा, पिंड का भार हाइड्रोजन में सर्वाधिक होगा। 51 है, जब कोई जहाज नदी से सागर में घुसता है, प्रवेश करता है तो क्या होता है? जब कोई जहाज नदी से सागर में प्रवेश करता है तो वह कुछ ऊपर उठता है, ठीक है, याद रखिएगा। नदी के जल के घनत्व की अपेक्षा समुद्र के खारे पानी का घनत्व अधिक होता है, इसलिए समुद्र के जल में जहाज के प्रवेश करने पर अधिक जो है प्लावन बल लगने लगता है, जिससे जहाज कुछ ऊपर उठ जाता है।
52 कथन ए कह रहा है कि जब कोई जहाज़ नदी से निकलकर सागर में प्रवेश करता है तो कुछ ऊपर उड़ जाता है। क्या यह कथन सही है? बिल्कुल सही है। और सागर के जल का घनत्व नदी के जल के घनत्व से अधिक है, वो इसलिए ऐसा हो जाता है, यानी ए और आर दोनों सही है और आर ए की जो है सही व्याख्या है। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में प्रकाश यानी लाइट के बारे में DISCUSS करेंगे और इस पर आधारित प्रश्नों को भी हम लोग DISCUSS करेंगे। तो आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। और जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं।